तो गाइस बहुत दिनों के बाद तुम्हारा भाई वापस आ चुका है और यार यहाँ पर देखो इतनी सारी स्क्वाड्स आ रही है। मैंने सोचा था कि यार severny उतरते हैं, एक दो स्क्वाड आएगी, बट यार यहाँ पर कम से कम छः स्क्वाड तो है ही है। और यार बहुत सारे बंदे आ रहे हैं, तुम्हारा भाई यहाँ पर अकेला है। प्रिंस भाई पोचिंकी की तरफ उतर रहे हैं, शायद रोजॉक में उतर रहे हैं। खैर यार प्रिंस मेरे से बहुत ज़्यादा दूर है, बहुत सारी स्क्वाड आई है, तो यार बहुत ही आराम से बहुत ही ध्यान से खेलना पड़ेगा, ठीक है। तो यार यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बहुत सारी स्क्वाड्स आ चुकी है और यहाँ पर फटाफट उतरते हैं और यार गन वगैरह उठा लेता हूँ। और यहाँ पर देखता हूँ तो यार कुछ है नहीं खास, शॉटगन एक मिल गई, चलो ठीक है बढ़िया। अब यहाँ पर मिल चुकी है हमको यू एम पी नाइन, तो यार बहुत सही, मतलब ठीक है, मतलब फाइट ले सकता हूँ। जब तक प्रिंस मेरे पास नहीं आता तब तक एक आधा बंदों को तो निपटा ही दे सकता हूँ। तो यार यहाँ पर थोड़ा सा आराम से खेलना था बिकॉज एक महीने बाद खेल रहा हूँ, ठीक है। तो यार थोड़ा सा डर तो था ही, मतलब हाथ पता है ना आप लोगों की हाथ नहीं बैठता, ये नहीं होता। तो यार यहाँ पर मैंने कल आपको एक वीडियो में ट्रिक बताई थी, तो यार वही ट्रिक मैं करने का सोच रहा हूँ। दो स्मोक थे, दो स्मोक मैंने फेंक दिया और यहाँ पर एक बंदा आता है यार, उसको निपटा देता हूँ। अब दो स्मोक कर दिया हूँ, अब सामने वाले घर में मैं आसानी से जा सकता हूँ। बट यार यहाँ पर भी छत पे मेरे को एक बंदे का साउंड आ रहा है, तो सबसे पहले उसको निपटाते हैं। और ये बंदा यहाँ पर निपट गया। तो यार ये देखो यहाँ पर भी ये बंदा निपट चुका है। अब यार यहाँ पर मेरे पास एक ही ऑप्शन था कि यार जब तक प्रिंस मेरे पास नहीं आता, मतलब एक बैकअप मेरे पास नहीं रहता, तब तक थोड़ा सेफ खेलना ही है मेरे को। तो यार मैं क्या करता हूँ, जो कल के वीडियो में मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी, सिंपली इस छत पे जाओ, अब यहाँ से स्प्रिंट करके एक जंप लगाओ, फिर एक और जंप लगाओ, फिर एक और जंप लगाओ, और यार यहाँ पर मैं आ गया। तो यार अब यहाँ से बहुत सारी स्क्वाड्स की मेरे को साउंड आ रहे हैं और यहाँ पर एक बंदे ने मेरे को स्पॉट कर लिया था, बट इसको निपटा देता हूँ। खैर अभी बहुत सारी स्क्वाड्स है, ठीक है, आपस में भी फाइट कर रही है, तो उनको लड़ने दो। जब तक मेरा बैकअप यानी कि प्रिंस भाई नहीं आते तब तक मैं कुछ नहीं करने वाला। अब यार यहाँ पर सेफ खेलने का मतलब ये नहीं होता कि आपको आंख के सामने जो भी किल दिखाई दे रहा है उसको आप लोग ना बटोरो। तो एक बॉट को तो निपटा देता हूँ और उसके साथ एक और बंदे का साउंड आ रहा है मेरे को, तो ये बंदे को भी निपटा देता हूँ। तो यार देखो यहाँ पर बैठे बैठे मेरे पांच किल तो हो गए थे। प्रिंस भाई अब बहुत ज़्यादा करीब मेरे आ चुके थे, तो यार रिस्क मैं ले सकता था। वैसे ट्रिपल स्टोरी के अंदर एक और बंदा था जिसका मेरे को साउंड आ रहा था, तो पहले तो यार मेरे को यहाँ से वो दिखाई दे गया। अब वो सीढ़ियों पर कैंप कर रहा है, थोड़ा सा अलर्ट होकर उसके ऊपर रश करना पड़ेगा। और कुछ भी हुआ तो प्रिंस भाई तो हमारे बहुत ही करीब है, रिवाइव तो मिल ही जाएगा। अब ये बंदा यार यहाँ पर बैठकर मेरा वेट कर रहा था कि जैसे ही मैं आऊंगा निपटा दूंगा, बट तुम्हारे भाई ने प्री फायर दिया और ये बंदा निपट गया। खैर राइट साइड से भी मेरे को एक बंदे का साउंड आ रहा था, तो यहाँ से फटाक से निकलता हूँ और उस बंदे को भी देख लेता हूँ कि यार भाई कौन है, कहाँ पर है, क्या कर रहा है। बट यार मेरे को लगा सबसे पहले कि इस घर में है, बट इस घर में बंदा था नहीं, सामने वाले घर में था। प्रिंस भाई मेरे पीछे पीछे आ रहे थे कि ग्रेनेड ले, ग्रेनेड से मार, ठीक है। तो यार चलो ग्रेनेड से ही मार के ट्राई कर लेते हैं। तो यार देखो बहुत दिनों बाद खेल रहा हूँ, ग्रेनेड परफेक्ट होगा नहीं होगा मेरे को नहीं लगता, बट यार वही अपनी ट्रिक दो सेकंड पे नहीं फेंक देता हूँ और ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ग्रेनेड परफेक्ट हो जाता है। तो यार ये बंदा यहाँ पर निपट गया। खैर वही कहते हैं ना कि शेर बूढ़ा हो जाता है बट शिकार करना भूलता नहीं है। वैसे ही तुम्हारा भाई तीस दिन क्या कहता है, तीस दिन बूढ़ा हो चुका है, ठीक है, तीस दिन बूढ़ा हो चुका है बट ग्रेनेड फेंकना भूला नहीं है। खैर अब यार यहाँ से निकलते हैं। स्कारल मैंने ले ली थी जो कि एम फोर में बदल जाती है। सामने की तरफ से मेरे को साउंड आता है, ठीक है, तो वहाँ पर भी स्क्वाड थी जो आपस में फाइट कर रही थी, काफ़ी धनाधन युद्ध चल रहा था, तो उन बंदों को भी चलो चलकर निपटा देते हैं। अब गाइज यहाँ पर आता हूँ और थोड़ा सा वेट करता हूँ तो बंदे का साउंड आ जाता है। बंदा घर के अंदर है और घर के अंदर रश करने से पहले हमेशा याद रखो इस कोने को आपको चेक कर लेना है, बिकॉज यहाँ से दिख जाता है कि बंदा कैंप तो नहीं ना कर रहा। अब यार ऊपर की तरफ जाता हूँ तो ये बंदा कोने में बैठकर हील मार रहा था और हील जैसे ही मारता है बेचारा, उसको हम लोग निपटा देते हैं। खैर बेचारे ने कितनी मेहनत से ये स्क्वाड वाइप आउट करी होगी और जैसे ही हील मार रहा था हम लोग ने उसको निपटा दिया। अब गाइज ये चीज़ देखो और ये देखो, देख रहे हो रिफ्लेक्स देख रहे हो, और ये बंदा बॉट है, ठीक है, ये बंदा बॉट है, ठीक है। तो यार इस बंदे को जब मैंने मारा तो मेरा जो रिफ्लेक्स था वो काफ़ी अलग था, काफ़ी तेज था। मतलब कहने की बात यह है कि जब हम लोग बॉट को मारते हैं तो हमारा जो रिफ्लेक्स रहता है वो बढ़ कैसे जाता है, ठीक है। तो हर वीडियो में तुम्हारा भाई आपको एक ज्ञान देगा, तो I N D Akhil ज्ञान नंबर वन कि हम जब बॉट को मारते हैं तो हमारा रिफ्लेक्स बढ़ कैसे जाता है, यानी कि बहुत ज़्यादा कैसे हो जाता है। तो यार देखो इसका एक सिंपल सा छोटा सा रीज़न है कि देखो जब हम लोग बॉट को मारते हैं ना तो हमारे मन में डर नहीं रहता, हमको पता ही कि भाई बॉट है क्या कर लेगा हमारा, हम लोग मरने वाले तो है नहीं। तो इसीलिए जब हमारे मन में डर नहीं रहता ना तो हमारा जो रिफ्लेक्स रहता है वो अलग ही लेवल का हो जाता है। लेकिन हम जब रियल बंदों से फाइट लेते हैं तो हमारे मन में एक डर रहता है कि हम लोग मर भी सकते हैं, और उस डर के कारण हमारा जो रिफ्लेक्स रहता है घट जाता है। तो ये ज्ञान आपको कैसा लगा कमेंट में मेरे को ज़रूर बताना। अब आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पर सीन कुछ ऐसा है कि एक बंदे को बॉट ने मार दिया और उस बंदे के टीममेट ने बॉट को निपटा दिया। तो यहाँ पर एक बंदा डाउन है, दूसरा बंदा उसको रिवाइव दे रहा है, टीम पूरी फंसी हुई है, रश करने का बहुत सही मौका है, तुम्हारा भाई रश कर देता है, देखते हैं क्या होता है।
कॉल आ रहा है। Watch out!
तो यार यहाँ पर पहला बंदा हील मारते रह गया, दूसरा बंदा हैरान हो गया कि भाई हो क्या रहा है, तीसरा बंदा स्मोक करते रह गया और पूरी की पूरी टीम निपट गई। खैर यहाँ पर जब क्रेट लूटने आता हूँ तो यार ये देखो, ये एक मेरे को ड्रेस मिलता है और इस ड्रेस को देखकर प्रिंस भाई का रिएक्शन देखो आप लोग।
अबे ये तो कौवा बिरयानी लग रहा है बे।
तो यार ये कौवे वाला ड्रेस तो काफ़ी ज़्यादा अजीब है यार, <laughs> मतलब क्या ही बोलना है इसको। आप लोग वैसे मेरे को बताओ कि प्रिंस भाई ने तो इसको कौवा बिरयानी बोल दिया, आप लोगों को ये ड्रेस कैसा लगता है? बहुत ही अजीब ड्रेस है, ठीक है। बट यार अभी मैं आपको सीन बताता हूँ। देखो बहुत देर से हमको बंदे मिल नहीं रहे थे, तो प्रिंस भाई को मैंने बोला तू अलग गाड़ी से आ, मैं अलग गाड़ी से जाता हूँ, ठीक है। तो ऐसा करके हम लोग बंदा ढूंढ ही रहे थे कि मिलिट्री बेस की साइड, ब्रिज के साइड, वहाँ पर हम लोग को एक गाड़ी दिखाई देती है। बंदे रहते हैं जो ब्रिज कैंपिंग करते रहते हैं। बहुत देर से हमको बंदे मिले नहीं रहे थे, तो यार बहुत ही मतलब अजीब लग रहा था। अब यहाँ पर देखो तुम्हारा भाई फटाफट फटाफट सबको निपटाने वाला है।
यही तो मार ना। कौन नहीं लिया है वो? मार तो एक। एक नंबर अब।
अब गाइज यहाँ पर एक बंदा डाउन है, दूसरा बंदा पूरी तरीके से फिनिश हो चुका है, तीसरा जो बंदा रहेगा वो पहले बंदे को जो नॉक है उसको रिवाइव दे रहा होगा। बस एक ही बंदा बचा है जो हमसे फाइट ले सकता है। तो यार रश करने का बहुत सही मौका है। तुम्हारा भाई ग्रेनेड वगैरह बिछा देता है और ग्रेनेड करने के साथ साथ रश कर देता है। अब यार यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त सिचुएशन होने वाली है, तो यार ये सीन बहुत ही ध्यान से देखो, बहुत मज़ा आएगा। नहीं यार, इतने सारे हिट खाने के बावजूद वो बंदा बच कैसे गया? खैर कोई बात नहीं, इस बंदे को फिनिश करा, दो बंदे बचे हुए हैं। सबसे पहले इस बंदे को चेक करते हैं इसके पास ग्रेनेड है या नहीं, बिकॉज ग्रेनेड बहुत ज़्यादा काम में आने वाला था। अब दोनों के बंदे उस साइड आने वाले हैं और मेरे पास ग्रेनेड वगैरह है नहीं, जो भी होगा देख लिया जाएगा।
एक
तो यार फाइनली बहुत ज़्यादा खुशी हो रही थी मेरे को, बिकॉज यहाँ तक आने के बाद मेरे 20 किल हो चुके थे और 20 किल का मतलब यह है कि वीडियो यूट्यूब पर जाएगी ही जाएगी। तो यार बहुत ज़्यादा खुशी हो रही थी बिकॉज बहुत दिनों बाद खेल रहा था और 20 किल हुए थे। खैर आगे की तरफ जाता हूँ तो यार एक गाड़ी स्पॉट हो जाती है, डासिया स्पॉट हो जाती है और डासिया के अंदर दो बंदे निकलते हैं और वो बंदे देखो यार क्या करते हैं। तो यार यहाँ पर अच्छी बात यह थी कि उन्होंने मेरा टायर खोल दिया, अगर मेरी खोपड़ी खोल देते तो वहीं पर मेरा काम 25 हो जाता। खैर कोई बात नहीं, हील मारेंगे, हील मारने के बाद सीधा जाएंगे उस बंदे से फाइट लेने। और यहाँ पर बंदा एम के चला रहा है यार, तो काफ़ी सावधानी से मेरे को ये चीज़ खेलना पड़ेगा, ठीक है। एक एक स्टेप, एक एक चीज़ ध्यान से करनी पड़ेगी। एक बंदा जोन से मर गया, फाइनल फाइट है, हम दो वो दो, देखते हैं क्या होता है। और कुछ हुआ तो यार प्रिंस भाई तो है ही। खैर आगे की तरफ जाता हूँ और गाड़ी का देखो, गाड़ी पे बंदा बैठ रहा था, क्या कर रहा था, मतलब गाड़ी का बहुत देर से आवाज़ आ रहा था, तो मैं यहाँ पर उसी के ऊपर फोकस करे रहता हूँ और देखो एक गलती हो जाती है।
एक डांसर के पास है।
अब यार यहाँ पर सीन कुछ ऐसा होता है कि बंदा रिज के नीचे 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 सो के बैठ के कैसे ना कैसे करके पूरा रोटेशन दे देता है। और यहाँ पर मेरा जो पूरा फोकस था वो गाड़ी वाले बंदे पर था, मतलब सामने था, राइट साइड मैंने ध्यान नहीं दिया। ऐसी गलती आप लोग मत किया करो। खैर प्रिंस भाई अभी भी हैं, तो यार प्रिंस को मैं बोलता हूँ फटाफट भाई स्मोक कर और मेरे को बचा ले। क्या लगता है प्रिंस भाई मेरे को बचा पाएंगे? <laughs> वैसे यार यहाँ पर मैंने क्या कहते हैं खास दिया और मेरे को नहीं लगता अब मैं बच पाऊंगा। खैर देखते हैं क्या होता है। और प्रिंस भाई तो हैं, बहुत सारा स्मोक हो चुका है, थोड़ी सी उम्मीद जागी है, देखते हैं, घसड़ घसड़ के आगे की तरफ बढ़ रहा हूँ और देखते हैं क्या होता है। अब गाइज यहाँ पर एक ग्रेनेड आता है, ग्रेनेड फटता है और तुम्हारा भाई निपट जाता है। खैर प्रिंस ने उस बंदे को डाउन कर दिया था जिसने मेरे को निपटाया था। तो यार प्रिंस को मैं बोलता हूँ भाई उसको पूरा खा, बिकॉज यार देखो मरने के बाद इंसान के पास एक ही काम रहता है कि स्पेक्टेट करो और स्पेक्टेट करके अपने टीममेट को बोलो कि जिसको भी वो डाउन करता है उसको पूरा खा, पूरा खा। और ऑल पे नहीं, ऑल पे हम लोग उल्टा सीधा कुछ नहीं बोलते, ठीक है। तो यार यहाँ पर बंदा निपट जाता है। अब एक ही बंदा बचा हुआ था, प्रिंस भाई हमारे बचे हुए थे। वन वी वन का सिचुएशन है, क्या लगता है IND Prince, YouTube Prince क्या कर सकते हैं, उस बंदे को निपटा सकते हैं? चलो देखते हैं। बट यार बंदा मेरे को लग रहा है कि कहीं ना कहीं सो के सांप बन के लेटा हुआ है। अब यार जोन भी आ रहा था, प्रिंस को बोलता हूँ भाई फटाफट कर जो भी करना है, बिकॉज जोन आएगा डैमेज तेरे को ही पड़ेगा, उसको पड़ेगा, देखो क्या होता है। और प्रिंस भाई स्मोक वगैरह करते हैं तो बंदा गाड़ी लेकर निकल जाता है। अब देखो क्या होता है, प्रिंस भाई यहाँ पर स्प्रे दे रहे हैं और वो बंदा बच गया। अब प्रिंस भाई के पास जोन नहीं है, जोन का डैमेज पड़ रहा था, बट प्रिंस भाई कैसे ना कैसे करके भाग भाग के अपनी जान बचा ही लेते हैं और जोन के अंदर जाते हैं। तो देखो क्या होता है।
तो फोर नाइन लिया है। तुझे पता है ना भाई लेटा हुआ। चल।
तो यार इसी के साथ ये था आज का चिकन डिनर, आपको कैसा लगा 22 किल के साथ। और हाँ गाइज आपको डेली गेम प्लेस मिलते रहेंगे, ठीक है। बस आप लोग यार ऐसे ही वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, बिकॉज यार देखो थोड़ा सा अगर लाइक वगैरह ज़्यादा आता है तो मोटिवेशन मिलता है कि भाई हाँ पब्लिक सपोर्ट कर रही है, हमको भी इनके लिए कुछ करना चाहिए। अब यार देखो डेली आएगा, आप लोग बस वीडियो को फैला दो, ठीक है। बाकी आपने जो वीडियो यहाँ तक देखा यार उसके लिए हमेशा की तरह thank you, thank you so much.